ऑल ऑफ़ यू हम अपना पाठ आठ, बत्तीस नौकर, पाँच सेविकाएँ शुरू करेंगे। हमने इसमें यहाँ तक पढ़ लिया था, जिसमें बूढ़ा और बच्चे क्या डिस्कस कर रहे हैं, इस बारे में बात कर रहे हैं कि कि जो समाज कल्याण का मंत्री है, उसे अपने विभाग में क्या करना चाहिए, रिश्वत फंड खोल लेना चाहिए। फिर बूढ़ा क्या कहता है इस बात पर कि मैं मंत्री को रिश्वत फंड खोलने के, के लिए क्या करने जा रहा हूँ, प्रस्ताव रखने जा रहा हूँ उसके सामने। तो एक बालक क्या बोलता है, ताकि ऐसा व्यक्ति जिसके बत्तीस नौकर उसका साथ छोड़ जाएँ और पाँच सेविका दासियाँ दासियों ने ठीक तरह से काम करना बंद कर दिया हो और जो वृद्धावस्था पेंशन के लिए मजबूर हो, विभाग के रिश्वत फंड से लेकर रिश्वतखोरों को रिश्वत दे सके। तो उसके बाद एक बालक क्या बोलता है कि अगर आप रिश्वत फंड शुरू करवा देंगे तो ये क्या, इससे क्या होगा, ताकि जो लोग हैं जिनके बत्तीस नौकर साथ छोड़ के जा चुके हैं, पाँच सेविका अच्छे से काम नहीं कर रही है, यानी कि जिसके जो दांत हैं वो चले गए हैं और जो जिसकी इंद्रियाँ ढंग से काम नहीं कर रही है, जो बूढ़ा हो गया है और पेंशन के लिए क्या कर रहा है, मजबूर हो गया है, फिर भी उसे पेंशन नहीं मिल रही है, तो अगर रिश्वत फंड होगा तो रिश्वतखोरों को रिश्वत सरकार ही दे देगी। और सब बच्चे फिर ठहाका मारकर हंसने लगते हैं। बूढ़ा, अच्छा बच्चों मैं चलता हूँ अपने प्रस्ताव सहित। फिर बूढ़ा क्या बोलता है, अच्छा ठीक है मैं अपना प्रस्ताव लेकर चलता हूँ। एक सब बालक मिलकर क्या बोलते हैं, हम भी चलते हैं, हम भी चलते हैं, चलो चलो। सब बालक बोलते हैं कि हम भी चलेंगे आपके साथ, और फिर सब चले जाते हैं। सभी बच्चे बूढ़े के पीछे पीछे जाते दिखाई देते हैं। डाक बंगले के सामने बड़ी संख्या में लोग खड़े हैं। सभी बच्चे क्या करते हैं, बूढ़े के पीछे पीछे जाने लगते हैं और वो क्या देखते हैं, डाक बंगले पहुंचकर कि बहुत सारे लोग खड़े हैं डाकघर के आसपास। लंबे कुर्ते पहने टोपियां लगाए, लंबे लंबे उन्होंने कुर्ते पहन रखे हैं और टोपियां लगा रखी हैं। बूढ़ा और तीन चार बच्चे भी एक तरफ खड़े हो जाते हैं। तभी भीतर से मंत्री जी निकलते हैं और बाहर खड़े लोगों का अभिवादन स्वीकार कर कार में बैठकर चले जाते हैं। फिर बूढ़ा और तीन चार बच्चे जो होते हैं वो भी साइड में खड़े हो जाते हैं। तभी क्या होता है, अंदर से मंत्री जी निकलते हैं और बाहर खड़े लोगों का अभिवादन स्वीकार करते हैं और फिर कार में बैठकर चले जाते हैं। अभिवादन मतलब श्रद्धापूर्वक जो नमस्कार कर रहे हैं ना सब वो। एक बालक, मंत्री जी तो आए बाबा जैसे गधे के सिर से सींग, सॉरी मंत्री जी तो गए बाबा जैसे गधे के सिर से सींग। एक बालक क्या बोलता है कि मंत्री जी तो चले गए जैसे गधे के सिर से सींग चले जाते हैं। दूसरा बालक, नहीं रे गधे के सिर से सींग की तरह नहीं, जैसे बत्तीस नौकर और पाँच सेविकाएं। दूसरा बालक क्या बोलता है कि ये तो बिल्कुल वैसे गए हैं जैसे बत्तीस नौकर और पाँच सेविकाएं। सारे बच्चे तालियां बजाते हैं। बूढ़ा लाठी टेकता हुआ वापस आता दिखाई देता है।
सारे बच्चे ताली बजाते हैं और बूढ़ा फिर लाठी बजाते हुए वापस चला जाता है। पाठ का उद्देश्य क्या था? पाठ का उद्देश्य बच्चों को शरीर के अंगों का सद सदुपयोग करने की शिक्षा देना है। पाठ में ये सिखाया गया है कि बच्चों को ये जानना है कि उनके जो शरीर है, उसके सभी अंगों को वो अच्छे से प्रयोग में लाएँ। क्योंकि समय के साथ साथ उम्र बढ़ने पर अंगों में शिथिलता आने से ये साथ छोड़ देते हैं। अतः इनकी कद्र करना हम सबका कर्तव्य है। तो हमें इनकी क्या करनी चाहिए? कद्र करनी चाहिए। हमारे शरीर के जितने भी अंग हैं और हमें सबका ख्याल रखना चाहिए, ठीक है? तो आपको क्या करना है, ये जो शब्दार्थ है अपनी नोटबुक में करने हैं और ये जो एक्सरसाइजेस हैं, एक्सरसाइज आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है, ठीक है? भाषा एवं व्याकरण के जो ये हैं, ये भी आपको भरने हैं। Thank you all of you for listening me.